कि यह जो नए रिटन है। उसमें हमें मालूम है सरल सुगम है पीम डेर नॉर्मल तो उसमेश आज हम सिरफ नॉर्मल लीटन की बात करेंगे और साथ में ढ err इटी वन एंड आरे टी टू Арी की की बात करेंगे और साथ में última 1 NX2 की बात करेंगे जो दो अनिक्षर्स है जिसके प्रोटोटाइप भी आ चुके हैं किलियर है सबसे पहले हम ये समझने की कोशिस करते हैं कि हमारे लिए कौन सा रिटर्न एप्लिकेबल है और उसकी फ्रिक्वेंसी क्या है सर अगर आपकी टर्न ओवर अप्टू 5 CR है अगर आपकी टर्न ओवर पांच करोड तक है या आपकी टर्न ओवर पांच करोड से ज्यादा है ठीक है ना अगर आपकी टर्न ओवर पांच करोड तक है आपके पास तीनों अप्शन है नॉर्मल, सहज और सुगम तीनों आप्शन अवेलेबल है सर पहले मैं बात करता हूँ सहज की इसका जो GST रिटन से है पहले हम GSTR 1, GSTR 2 और GSTR 3 बोलते थे अब इनको क्या बोलेंगे RET 1, RET 2, RET 3, RET मतलब अब वर्ड GSTR के जगे नाम क्या होगा RET वर्ड यूज होगा जो सहज रिटन है वो आपको तब फॉलो करना है एक तो आपके टर्नोवर अप्टू 5 CR है पहले मैं बात करा हूँ अगर आपके टर्नोवर अप्टू 5 CR है तो आपके पास तीनों आप्शन है तीनों में अगर आपके जो सप्लाई है सिरफ B2C है मतलब बिजनस तो कंजूमर है उस केस में आप कौन सा रिटन आप्ट करोगे सहज अगर B2C भी है और साथ में B2B का ट्रांजेक्शन भी है B2C मतलब आप नॉर्मली एंड कंजूमर को माल बेच रहे हो जैसे किराने की दुकान होती है नॉर्मल जो सॉप्स होती है उनकी मैं बात कर रहा हूं B2B मतलब मैं रजिस्टर्ट पार्टे को माल बेच रहा हूं अगर ऐसा सिच्वेशन है यू केन आप्ट फॉर सुगम रिटन मतलब क्या हुआ सहज सहज किसके लिए ओनली बी टू सी के लिए सुगम को मैं क्या बोल सकता हूं सर सुगम को मैं बोल सकता हूं सहज प्लस B2B का ट्रांजेक्शन और नॉर्मल क्या है नॉर्मल रिटन है जो सुगम वाली फीचर से वो तो सारे अवेलेबल होंगे प्लस एक्सपोर्ट SEZ इन ट्रांजेक्शन को भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ अगर आपके डूरिंग दा पिरेड में आपकी कोई एक्सपोर्ट है तो आप ना तो सहज आप्ट कर सकते हैं ना ही सुगम आप्ट कर सकते हैं मेंडेटरिलई आपको RET1 ही फॉल्व करना पड़ेगा RET1 करना पड़ेगा इस हो ये बात अगर अगर आप सुगम करते हैं अगर आप सुगम अगर नोर्म्ल नस अलेट कर्ट करते तो आपके पास सकतेम जाएς है अगर आपकी turnover up to 5 CR है और अगर आपकी turnover 5 CR से ज्यादा है अगर आपकी turnover 5 CR से ज्यादा है तो mandatory monthly otherwise you can opt for quarterly के लिए रहे monthly और quarterly सेहज सुगम हमेशा quarterly होगा आरी टी वन जो की normal return है वो monthly कब होगा जब आपकी turnover exceed करते है पांच करोर से और quarterly अगर turnover up to 5 CR है यह PPT आप लोगों को मिलेगी कोई दिकत नहीं सिरफ आप डिसकेशन पर ध्यान दिये सकते होगी आज अफ नौव एक वार वही सेम डिसकेशन अगें डिफरेंट वे में कर लेते हैं आरी टी वन के रिगार्ड में कती है नौर्मट टेक्सपेर किया लेकिंग दभी डिक बीटुसीट्रीच नौ्मिल केश़ेचल ही सप्लाइच प्रेंड भी इन्वेर्सत शोन violence. charge, nil rated supply, zero rated, zero rated हमने अभी बात किये थी एक तो export और एक SEZ and supply through e-commerce operator, मतलब वो जो section 52 वाला था, अगर SE supply है तो मैं कौनसा return opt करूंगा, sir, RET1 opt करूंगा, अगर आप large taxpayer है, मतलब आपकी turnover is in excess of rupees 5cr, then आपको ये return monthly file करना पड़ेगा, और अगर up to 5cr, you can opt to file on the quarterly basis almost same feature as GSTR1 का वहां पर भी एक option हुआ करता था, डेड़ करोड की उपर या डेड़ करोड की नीचे इस slide में हम बात करेंगे option form की, मतलब अभी आपको ध्यान होगा, जब हम GSTR1 कोई भी financially restart होता है, तो एक अमारे सामने option form appear होता है, वो option form क्या चीज़ का होता है, कि सर अभी मापे select करते GSTR1 के frequency, similarly एक ऐसा ही option form आपके पास में new return system के लिए आएगा, और वो पूछेगा कि आप कौन सा return फाइल करना चाहते हैं, उसकी frequency क्या रखना चाहते हैं, आईए सर, एक बाद discuss करते हैं, सबसे पहले ये पूछे रहे हैं, आपकी aggregate turnover during the financial year क्या आप तू 5 करोड है, अगर 5 करोड तक है, तो या तो आप yes करेंगे, या आप no करेंगे, अगर आप yes करते हैं, तो ये वापस आप से पूछेगा, क्या आप quarterly return फाइल करना चाहते हैं, अगेन अगर आप yes करना करते हैं, मतलब आप quarterly पे जा रहे हैं, then वो पूछेगा quarterly कौन सा, सहज या सुगम या नॉर्मल, एक बात बताईए, क्या सहज और सुगम मन्थली हो सकता है, now my question to all of you, क्या सहज और सुगम मन्थली हो सकता है, kindly reply in the chat, करेंख सभी पाइटिसिपेट रिप्लाइए, नाई कोई साभी रिटन सुगम हो या जो हो, ये रिटन मन्थली नहीं हो सकता, सैज और सुगम विल ओनली विजा पौर्टरली जो मन्थली या पौर्टरली हो सकता हो, नॉर्मल रिटन हो सकता है, कि मेरा यह कोश्चन था वानी साब कि क्या सरल और सुगम क्या सवरी सहज और सुगम मंतली हो सकता है माइ आंसर वूड़ भी नू कि मंतली तो सिरफ एक की रिटर एंड जो की नॉर्मल रिटर ने कि क्राइटेरिय कितनी नॉर्मल में मंतली या क्वाटरली में अप तू फाइट या माइट वाटरली और अगर इन एक्सस है तो मेंडेटली मंतली अगे बढ़ता हूं सर अब एक वारना ब्रिफ में हम आरिटी वन के कंटेंट पढ़ते हैं और फिर बन बाई वन डिटेल में डिसकशन करेंगे और चुछ अगया इसमें टस्टॉटल कितनी टेबला है टोटल नो टेबला है सब्सक्राइब बेसिक डीटेश्स की बात करता है जिसमें जिस्ट टम्बरेड नेम、 लेगल नेम यारेंड डेटो फालिंग एट्सेक्टरा टेबल 3 बात करता है आउटवर्ड सप्लाई की और ऐसी इनवर्ड सप्लाई विच अट्रेक्ट रिवर्स चार्ज डेबिट क्रेडिट नोट एंड टेक्स लिएबिलिटी वाल्मोस्ट मैं बोल सकता हूं यह ना मेरे से क्या पूछ रहा है आउटवर्ड की डिटेल कूछ रह है और साथ में RCM की डिटेल पूछ रहा है परपच क्या है यहां से मेरी आउटवर्ड टेक्स लिएबिलिटी निकलेगी कि मुझे गवर्णमेंट को कितना टेक्स चुका ना वो यहां से मालूम चलेगा टेबल 4 किसकी बात करता है summary of inverse supply for claiming ITC तो टेबल 4 किसकी बात करता है समस्प्रेट के रिगाड़ें बात करता है तेबल 5 टीडियस & TCS kredit received in ECL electronic cash Leisure में जो TDS & TCS के क्रेडित receive हुई है उसके बारे में बात करता है टेबल 6 interest & late fees की बात करेगा टेबल 7 पेमेंट आफ टेक्स की बात करेगा हाँ टेबल 8 यह नया पॉइंट एड़ यह पहले नहीं था अभी जो टेबल है जो टेबल 7 तक है यह अल्मॉस्ट वही टेबल है जो हम GSTR 3B में यूस्टू हो चुके भरते हैं यह नया पार्ट है यह क्या बात करता है सर्जो टेबल 8 है अगर आपका electronic cash laser में कोई अपियर हो रहा एक्सस बैलेंस आप वहाँ पे पुट करके आप वहाँ पे पुट करके refund क्लेम कर सकते हैं कैसी इसकी functionality होगी कैसे यह वर करेगा यह सब बात तो हम जब यह लाइव आएगा तभी बात करेंगे पर अभी आजम फीचर के बारे में basic parameter के बारे में format के बारे में बात करें सबी टेबल्स का लास्ट में verification table है यह टेक्स पर एस्टू वेरिफाइदा information वो जो sign करते है नॉर्मल है तो हम OTP के थूप कर सकते हैं और अगर company है तो हमें किसके थूप करना पड़ेगा digital signature के थूप अगें अब one by one discussion करते है इस इन टेबल का जो total 9 part में हमने बात की थी उन 9 part का one by one discussion करते है जो पहली टेबल है और दूसरी टेबल है जो basic information की बात करता है वो क्या बात करता है सब GSTN नमबर लीगल नेम एंड़ ट्रेड नेम और जब हम रिटन फाइल कर देंगे तो ARN नमबर और साथ में ARN की डीट आएगी अभी हम कौन सा रिटन डिसकस कर रहे है सिरफ और सिरफ नॉर्मल लेटन आरे टेवन की बात कर रहे है अगें जो सहज और सुगम है उसका discussion आज नहीं करेंगे उसका discussion हम फर्दर वीडियो में करेंगे और साथ में या पे क्या कवर किया गया अभी अभी अप्लिकेबल प्रोटोटाइप आ चुका है समरी अभी आउट्वर्स अप्लाई इनवर्स अप्लाई अट्रक्टिंग डारिवर्स चार्स डेबिट क्रेडिट नोट अटेक्स लेटी यह मैं टेबल तीन की हैडिंग पढ़ रहां टेबल 3 की हैडिंग पढ़ मैं रिपीट करता हूँ क्या-क्या इंफोर्मेशन है यहां पर सर यहां पर इंफोर्मेशन है एक तो आउट्वर्स अप्लाई की दूसरी इनवर्स अप्लाई अट्रेक्टिंग डिवर्स आज थी डेबिट क्रेडिट नोट एंद फाइनली कितना टेक्स लिए यहां से अब हम इंडिविजुली जारें डिटेल्स ओव दा आउट्वर्स अप्लाई में पहला इंफोर्मेशन पहला पार्ट क्या बोल रहा कि और अटो पॉपॉलेट का बेस क्या होगा सार अटो पॉपॉलेट का बेस उन्होंने लिखा है कि टेबल 3A ओफ एनएक्स वण हम अभी कौन सा रिटन की बात करें सार आरेटी वन की आरेटी वन के सात में जो दो चीजें अप्लोड होगी वो ANX1 एनएक्स 2 है यू समझ लिजी एन, आउटवर्ड के रिगार्ड में और एन, इनएक्स मतलब GSTR1 हो गया और एन, चु मतलब GSTR2 हो गया और इसको आप Consolidated Mentally Return बान सकते हो, इस RET1 को, मतलब यहाँ पे सेल की डिटेल होगी, यहाँ पे पर्चेस की डिटेल होगी, अब एक बात बताओ, जब आपने RET1 फाइल करने के पहले, अगर आपने सेल और पर्चेस को फाइनल कर लिया है, तो यहाँ तो अटो पॉपॉप ना, तो क्या किया इसने, यहाँ पे B2C के ट्रांजेक्शन को पिक किया, टेबल 3A में से, अभी जब हम A1 की बात करेंगे ना, तो आपको यह सारी जो टेबल अंदर विदिन ब्रेकेट आपको बोल्ड में दिखाई दे रहा है, यह सारी टेबल सिक्वेंचिली दिखाई द यहाँ के आजिस्टरі बात कर हूं, मतलब क्या हुआ, बीटुबी की बात कर रहा है, बचया आपक क्या Initering कर नहीं होगा, Gothic अकवाला ट्रांजेक्शन यहाँ आपे जिसके उपर मैं टेक्स्ट चुकाता हूं, मैं करें कर गौर्रमेंट को थैक्स टीकाता हूं.. मतलते फॉर्वर्ट चाहर्ट है सकता हूं.. इस यह मेरी बी टूसे का टरांजेक्ट्टिक्षन हो गा और यह मुरा B 2 B का ट्रांजेक्षन हो दो.. अब मैं बात कर्रहूм.. और export सिरफ export की बात कर रहा हूँ, with payment, export without payment, again यह auto-populated है, table 3C and table 3D, है किसकी यह table, सारी की सारी ANX1 की बात कर रहा हूँ, मैं भी, यह सारे का सारे ANX1 में मैं भर चुका हूँ, डीटेल, तो ANX1 से यहाँ पर pick हो रहा है, ठीक है, तो इसने पहला क्या लिया, B2C लिया, फिर B2B और तीसरा क्या लिया, sir export with payment और चौता क्या लिया, export without payment उसके बाद में again, SCZ with payment, SCZ without payment, देखो sequentially चल रहा है, sir 3A, 3B, 3C, 3D, 3E and 3F, मतलब यह same sequence आपको ANX1 में दिखाई देने वाली है, थोड़ी देर में, उसके बाद में deemed export, उसके बाद में deemed export, table 3G, again question to all of you, deemed export, फटा फटा बताईये क्या चीज़ है, क्या चीज़ है, deemed export, kindly reply, राइट सवरब जी, कुछ थोड़ा और, नहीं सर, SCZ supply to SCZ cannot be the deemed export, सर, एक तो गलती नहीं हो सकती, एक चीज़ तो आप नहीं कह सकते, क्योंकि मैं बात कर चुक हूँ, एक तो export और SCZ, export और SCZ यह क्या है, सर, यह मेरे zero rated supply है, deemed export is something different, मतलब SCZ और export नहीं, कुछ और, किसी को भी idea है, नहीं सर, अगें, merchant export डिफरेंट है, merchant export is again different, जिसमें वो 0.1% वाला जो text लगता है, अगें different, deemed export is again different, 4 category, actual export, SCZ, merchant export और deemed export अभी तक पंडिंग है, राइट विसाल जी, section 147, read with notification 48, क्या बात करता है, सर, इस notification ने चार supply को categorize किया है, deemed export के रिगार में, फटा फटा हम बात कर लेते हैं, सर, अगर आप export oriented unit को supply करते हैं, तो वो deemed export माना जाएगा, अगर आप EPCG, export promotion capital goods वाला, ठीक है, EPCG और EAS बलब जो export promotion के कुछ लाइसेंस होते हैं, जो DGFT issue करता है, डाइरेक्टर जर्नल वादा foreign trade, वो अगर कोई license issue किया है, उसके अगेस्ट में capital goods की supply कर रहा हूँ, या उसके अगेस्ट में goods की supply कर रहा हूँ, और चौथा, एक notification आया था custom में, उसने का कि अगर गोल्ड की supply करता है, कौन, या तो PSU, या bank, या PSU, या bank, अगर गोल्ड की supply करते हैं, किसको इनी, जिनके पास में DGFT के license है, EPCG वाले license है, तो इस supply को भी deemed export का आचाएगा, इस चार के लावा कोई भी supply deemed export नहीं है, अगें, coming back to the discussion, एक बात होता है है, अगर मालो, deemed export SEZ होता, SEZ की supply deemed export होती, तो यहाँ पर तो SEZ मैं अल्रेडी cover कर चुका हूँ, यहाँ पर तो मैं export cover कर चुका हूँ, तो यह क्या हूँ, यह deemed export different है, merchant export, merchant export क्या है, कोई export नहीं है, वो normal B2B का transactions है, उसमें कुछ condition हम satisfy करते हैं, कुछ condition अगर हम satisfy करते हैं, तो वहाँ पर concessional rate applicable होती है, वो rate 0.1% है, बट जो merchant export है, वो transaction normal B2B का माना जाता है, लास्ट यहां तक तो देखो, auto populated थी डीटेल सारी, यहां तक सारी डीटेल auto populated थी, ए से लेके जी तक, लास्ट वाला जो है, liability relating to the period, prior to the introduction of the current return filing system, and any other liability to be paid, अगर और भी कोई liability, उसको pay करना है, तो आप यहां पर amount डाल दो, यही manual figure है, यहां पर input करना है, यहां पर हाथ से figure डालना है, के लिए रहे वाली बात, अगेर वो वोई discussion किया है, मैंने, अब मैं वापस आता हूँ, table 3, a complete हुई, अब मैं table 3, b मैं आता हूँ, summary of, table 3 के adding, same है, outwards apply, inward और, tax liability की बात कर रहा हूँ, यहां पर मैं बात कर रहा हूँ, ऐसी inverse supply, which attract the reverse charge, कौन से पॉइंट की बात कर रहे है, लिनोवा साब ने, राजे जी ने का है, merchant export means purchase and supply, राइट, नहीं नहीं, merchant export का मतलब क्या होता है, कि सर, मैं किसी ऐसे आप्मी को supply कर रहा हूँ, मैं किसी ऐसे परसंन को supply कर रहा हूँ, जो एक्चुल उसी फॉर्म में, as it is export कर रहा है, विदाउट मेंगिंग अनी चेंजेज, तो क्या होँआ, वो जो एक्चुल एक्षपोर्टर है, उसको अगर कोई डॉमेस्टिक आदमी भी अगर supply करता है, तो उसकेस में क्या होगा, वो माना जाएगा कि वो मर्चांट एक्षपोर्ट है, वो जो एक्षपोर्ट एक्षपोर्ट की नोटिफिकेशन, कि पर्चेस ओर्डर की कॉपी देनी है, उस पे एक्षुल्ट टैक्स रेट नहीं लगाउंगा, उस पे क्या टैक्स रेट लगाउंगा, उस पे यह वाली रिखाँगा, 0.1%, इस ही को मर्चांट एक्सपोर्ट कहते हैं, अफ्टर दीम्ड एक्सपोर्ट मैंने यह कहा है, जो यह तो साहे ट्रांजेक्शन्स कवर होगे जो उर्तो पॉपपो एटेटेटेटेज नास्ट इला पॉइंटे लिएविलिटें प्राइयर टु इन्ट्रोड़क्शन अफ करण रिटन फाइलिंग सिस्टम, अभी जो तो रिटन इस्टम है अभी जो इस चालो होगा उसके एले के पिरेट की कोई टेक्स लाइबिलिटी जो चूट गई मालो कोई ट्रांजेक्शन जो 3B में रिपोर्ट नहीं हुआ आपको बाद में मालूम चलता है बट वह तब तक 3B खतम हो गया तो उस टेक्स लाइबिलिटी को कहां पर डिस्क्लोज करोगे सर यहां पर उसके बा figure that you can deposit the text to the government clear okay Rajji Vandhra Ma'am clear fine abhi I'm a siraf outward supply की बात की अब मैं reverse charge की बात कर रहा हूं inverse supply attracting the reverse charge word to be noted net of the debit and credit note and advances table 3H है यहां पर मैं inverse supply जो की reverse charge attract करती है बहुत सरे ट्रांजिक्शिंस है उसके बाद में बात करते हैं sir import of services table 3i 3H और 3i मतलब अगेन यह A&X1 में details जा रही है इसकी और वहां से यह auto populate हो रहा है सभी में जो information देनी है वह CGST SGST IGST और SES कितना है उसकी information देनी अब मैं बात कर रहा हूं details of the debit note or credit note issued advances received or adjusted and any other reduction in the liability अब क्या बात कर रहा है sir debit note अगर मैंने issue किया है तो मैंने कोई credit note issue किया है तो अगर कोई advance is received हुए net of the refund voucher and including adjustment on account of the wrong reporting of the advance earlier कोई भी जो advance receive है जिसके उपर text आज आप चुका रहे हो आज मैं बात करूँ तो advances में मालू मैं goods की उपर तो advance का text नहीं है पर services में आज भी textable है तो अगर कोई ऐसा advance मिलता है जिसके उपर आपको text चुकाना है refund कर दिया उसको netting off कर दो तो आप यहां पर report करोगे advance adjusted आपने advance की उपर पहले text चुकाया उसको आज adjust कर रहे हो मुझे कोई participant यह confirm कर सकता है सर इन दोनों का मैं information GSTR 1 में कहां देता हूं आज की तारीक में इट वुड भी अप्रीचेटिब मैं सभी participants request करो advance received or advance adjustment की detail कहां पर देता हूं GSTR 1 पे पर देता हूं GSTR 1 में आज रिपोर्ट कर चुका हूं पर टेक्स तो GSTR 1 कि तुरू नहीं जाता हूं तो 3B के तुरू जाता है तो क्या हुआ कि वह 3B माप रिपोर्ट करने से भूल गए तो subsequent और अब क्या हूं अब नया रिटन सिस्टम आ गया और पीछे वाली टेक्स पिरेड का कोई रिटन नहीं है पीछे वाला जो टेक्स है वो कैसे चुका हूं तो न्यूनिट रिपोर् प्रिजिए प्रिमिश्ट प्रिश्ट एक्सिलेंट सौरव जी बहुत बढ़िया अव औली वन डिप्लाइ फ्रमस अलवारजी 11-11-11-2-11-1-1-1 जी अज़ प्लेवल 11 ऑफ प्रिवेंग वंगोर्ट करता हूं तो एप जो रिप्लाइ प्रिए कर रिप्रिग प्राइड दिखाता था और उसको एडजस्ट 11 में करता था अब नए रिटन में रिटेवन में अडजस्ट करने का तरीका क्या है सर आप 3C में रिपोर्ट करोगे रिदक्शन इन आउट्वर्ट एक्स लियाइलिटी और अगांट तर ट्रांजिशन अगर कोई कंपोजिशन से नॉर्मल में जाते हो या नॉर्मल से कंपोजिशन में जाते हो उसके कारण अगर कोई रिदक्शन होता है तो वह आप यहां पे रिपोर्ट करोगे अब मैं बात कर रहा हूं 3D की ऐसी सप्लाइ जिसके उपर आपको कोई टेक्स नहीं चुकाना है यह ईसा इनफॉर्मेशन जिसके उपर आपको टेक्स नहीं चुकान रष वार्ट लये मालो में सर एक्जिम्टेश इप्लाइट इस अपलाइए नॉन ये स्पलाइए थे अगान एपर वर्ड इनक्लूडिंग नॉस अपलाई है अगे ना पर इंक्लूडिंग नॉस अपलाई है नो सप्लाई का मतलब क्या हुआ सब्सक्राइब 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 शेडियुल 3 नेगेटिव लेस्ट आठ ट्रांजेक्शन वो हाइसीज का सेल अगर एंट केस्टम टेरिटरी को क्रॉस के भी नहीं आपने बाहर से बाहर माल बेच दिया यह यह वह रिमेंबर जस्ट मापको खाली ब्रिफ बतारों शेडियुल 3 की जो नेगेटिव लिस्ट की सप्लाई है जिसको में नो सप्लाई कहता हूं अभी ता कन्फूजन था जीस्ट आनाइन के पहले कि मुझे उसे रिपोर्ट करना या नहीं करना जीस्ट आनाइन ने ने सब्सक्राइक के ट्रांजेक्शन वन एल्कॉलिक लेकर फॉर हुमन कंजम्शन और दूसरा पेट्रोलियम वाले पांच स्पेसिफाइड प्रोडक्ट दूसरा नो सप्लाई नेगेटिव लिस्ट वाले तीस और क्या हो सकता है सर ऐसी सप्लाई जिसके उपर आपको टेक्स मैं है जिसके उपर टेट्स मुझे नहीं रीटन पाईर्ट करना है तो मैं कहां पर रिपोर्ट करूँगा सब्सक्राइड कर रहा हूं अगें सपलाई कर रहा हूं अगेंस ले अपार अच्पर कर रहा हूं इस प्रकार में यह सारी information जा रही है right gstyr9 ने हम table 4 और table 5 की बात कर रीं table 4 में इसेल की बात करें इते अधे टक्स चुकाना रहे आ है नहीं जमाना वह सारी यह information है तो कुछ नएा नहीं है मेरे लिए आ है के यहाँ पर मेरी outward supply की पाइट out supply की डिटेल और रिवर्स चाड़ वाली डिटेल कंप्लीट हो चुकी है एक वार इसके रिगार्ड में कोई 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 नहीं तो आप एक पर बात कर सकते हैं एक वार पॉइंट अगर आप लोगों की बीच में इंटाम को एक्सपेक्टेशन सुथियर विद रस्पेक्ट टू अन्वल मेंबर्शिप आपको लगता की मेरी तरफ से कुछ और इंपूट आना ची यू कन में एक सजिशन अट अनी पॉइंट अपको लगना चीए कि नहीं सम्थिंग आपने कुछ अडिशनली आपको नौलेज मिला है और जो भी आपने इनवेस्टमेंट के वो वर्थ फुले है लाइक जीए कर 3B वी कैन से जीए सब्सक्राइब एक चीज और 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 है कि आप हम कि स्थेख शुगम और नॉर्मल में में खाली अब आपको 1 सात अगर मालो मौ इतनी सारे टेबल दिखाई दे मालो 9-10 अंडेबल दिखाई दे और मालो आप सिर्फ ऐसे ट्रांजेक्शन वेढ़र देल करते ह। आपका ट्रांजेक्शन इसल बीटू सी का तो आपको इतनी स इसको थोड़ा सा इस करने के लिए वह यह दू रिटन बनाए गया यह सेम कॉंसेप्ट अपना आपको मालूम ध्यान होगा इंकम डेक्स रिटन से लिया गया है स्याज और सुगम वहां पर भी था कि आरेंज में डेफिनेटली मैं टेकर करूंगा अभे सिना सब वंदना जी का कोशन आंसर कर चुक हूं क्या इसमें अमेंडमेंट आउट्सेंटिंग का भी होना चाहिए को डेफेरेंस बीन ओंग्यश्टि सप्लेप का सफ भी बसकते नौन घूसेंट इस अपलाइज अगैपको इंतर नंगेंटिस अपलाइज में पोई अंतर निया नंक्यश्टिस अपलाइज को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर सकता हूं एक मिनिट वन वर डिसकेशन का लेतेन हैं। Non GST supply के दो पार्ट है favorite First non taxable supply Non taxable supply का 1 प्लस 5 मैं non taxable supply को 1 plus 5 की रूप में संभजने Would 1 रहता है 1 तो ऑल्कव चैसिट फई UNC और दूसरा part के a no supply मतलब शेड्यूल 3 वाली supply को दोनो वह non GST supply है दोनो supply non GST है इसके दो अलग अलग पार्ट बनादी नॉन टेक्सेबल जिसके ओपर टेक्सी ले भी नहीं है और नो सप्लाई जो टेक्सेबल तो है बट चुम्कि वो शेडूल 3 में मेंचन हो गया इसके काण इसके ओपर जिसकी नहीं लगता कि कैंटले कंफर्म विशाल जी घर सब्सक्राइब जो कि अविड जी जी देख एक पांट दिया है इसमें अमेंडमेंट का अभी तो अफने बहुत सारे जब यह लाइव आए गाउसके पहले बहुत सारे लाइवाए गाइड यह बहुत सारे भी बहुत सारे डिपार्ट्मेंट के लिशिकेशन एंगिवाइ RCM on whom GST is paid by, that is no, never, never sir, this is not a non-GST supply, this is taxable supplies, I talk about if I am a GT, I am registered, I mean what I am supplying on the supply, if the tax is out of the recipient is out of the tax, so this is a reverse charge transaction, but I cannot receive the non-GST supply, because if the non-GST is out of it, then the tax is out of it, but if the transaction is taxable, the liability will shift on the recipient, that is clear sir, now let's start summary of inverse supply, there is some confusion here, wait for some clarification, or when it comes to the portal, then it will be known, one by one discussion, how many parts are divided, the details of the ITC based on the auto population from ANX-1 and action taken from the ANX-2, we talked about ANX-1, we talked about all together, what we talked about, we talked about out of the supply and reverse charge, now reverse charge transaction on the transaction, you have to take input on the reverse charge transaction, which is the transaction on the previous transaction, you have to take text on it and then it will take ITC, so what did it say, the details of the ITC based on the auto population from ANX-1, so what happened, reverse charge transaction, where will you pick this table from ANX-1, as you pick one, repeat, sir, ANX-1 and ANX-2, what difference was my difference, the ANX-1 was mine, which is the text on the above, which was the details, which I put the details on the above, the first part is on the text, which I put the forward charge on the government, the second, that I put the text on the river charge transaction, which do the transaction, मैं चुकाता हूं. तो अभी मैं आउटवर्ड की बात निकरों मैं सरफ इन्वर्ड पे फोकस कर रहा हूं. इन्वर्ड पे क्या होता है. एक वार आप टेक्स चुकाते हूं और जितना टेक्स आप चुकाते हो, उतने अमांट की आप इंपुर ठीक्स ले लेते हो. यही होता है आप ITC ले लेते हो अब क्या किया अब और ANX2 क्या है ANX2 आपका क्या है Invert Supply मतलब जिसके उपर आपने Supplier को टेक्स चुकाया और उसकी आप ITC के लिए हकदार है You are entitled to take the ITC तो क्या होगा ITC के दो रास्ते होंगे ANX1 से Reverse Charge वाले ट्रांजेक्शन कैप्चर हो जाएंगे ANX2 से नॉर्मल फ़रवर्ड चार्ज वाली पर्चेस कैप्चर हो जाएगे इसलिए इसने टेबल ए में क्या लिखा है डिटेल्स ओड़ आइटीसी बेस्ट अन ऑटो पॉपॉपॉपुलेशन प्रम ANX1 एंड एक्शन टेकर इन एक्शन टेकर इन एक्शन टेकर इन एक्शन लेते हैं हम accept reject और वो करते हैं पैंडिंग उसके बेस में ITC मिलती है यहां पर बात कर रहा है कि ANX2 के बेस में तीन पाट में डिवाइड किया है credit on all document which has been rejected credit on all document which has been kept on pending credit on all document which has been accepted यह तीन आप्शन है जब आप ANX2 देखेंगे ANX2 में जो auto purchase आ रही है auto populated आ रही है उसके उपर आप तीन action ले सकते हो या तो आप उस transaction को reject कर सकते हो या उस transaction को pending रख सकते हो या उस transaction को आप accept कर सकते हो अब question यह आता होगा आपके दिमाग में अगर ट्रांजेक्शन को reject कर दिया अगर ट्रांजेक्शन को pending रख दिया तो फिर उसकी ITC क्यों राइट तो मेरे को लग रहा है यहां पर ग्रॉस में ले रहा और बाद में reverse करेगा यह अभी आपको वेट करना पड़ेगा कुछ ए रिजेक्टेड और पेंडिंग ट्रांजेक्शन को भी क्यों capture कर रहा है प्राइमा फेसी मैं सिरफ उसी की ITC ले सकता हूं प्राइमा फेसी मैं सिरफ उसी की ITC ले सकता हूं which has been accepted by me अगर मैं किसी को रिजेक्ट कर रहा हूं तो इसकी ITC लेने का कोई question राइज नहीं होता बट यहां पर बोल रहा है auto populate हो जाएगा वो सारे ट्रांजेक्शन जो ANX2 में आ रहे थे आपने इसको accept किया आपने इसको reject किया आपने इसको pending किया बट ध्यान रखना यह तीनों अलग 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 पार्ट में अलग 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 टेबल में कॉलम पे आ रहे है यहां तक के लिए eligible credit not avail prior to the introduction of this return but admisable as per हुआ क्या सक कोई purchase थी 3B में आपने इंपूट लेना रहे आपका 3B में इंपूट लेना भूल गया अब 3B और 1 बंद हो गया अब नए रिटन system आगे आपको ध्यान आया यार पीछे वाली purchase थी आज मैं ITC ले सकता हूं as per lo it is allowed क्यों क्योंकि law तो बोलता पूरे financial year खतम होने के बाद भी आप September के due date तक आप ITC लिए सकते हो तो इसको कहा लूँगा नए नए वाले system है कोई ने कोई तो column देगा क्योंकि बाकी figure तो और तो पॉपलेट हो रहे है तो इन्होंने कहा कि credit on all document which has a sorry eligible credit ticket which has been eligible as per lo but आप लेना भूल गये तो आप इस नए रिटन सिस्टम में इस वाले पार्ट में information दिखा देंगे अब इन्वर्स अप्लाई अट्रेक्टिंग दा रिवर्स चार्ज और इंपोर्ट और सर्विसेज यह दोनों आपके कौन से ठ्रांजेक्शन होगे रिवर्स चार्ज वाउले होगे एक वार मैं Table 3 पीछर ले जाना चाहता हूं थोड़ा से याद रखना यहाँ पर 3 ह है और हैपल और श्थर को निया जा ना चाहता हूं और । यह यहां पर देखिए यहां पर देखिए हम टेबल 3 में क्या बात करें थे जो टेक्स मुझे चुकान है उसमें रिवर्स चार्ज में हमने दो पार्ट में डिस्केशन किया था एक तो नॉर्मल जो टेबल 3H से पिको क्या था और दूसरा इंपोर्ट और सर्विसेस 3I से पिको क्या है था के लिए र इस पॉर्मेशन और पॉपलेट हो जाएगी टेबल 4 में एन एस दूसरा अभी और आगे बात चल रहा है यह तो हुआ है एच और आई अब बहुत बढ़ीया काम किया इसने इसने बहुत बढ़ीया काम किया सर इंपोर्ट और और गुड्स और इंपोर्ट मतलब जहां आप Overseas और आवीदिया माल परुछास करें हो और या यह ऐसी दूनियत से माल परुछास कर रहे हो हमेशा यह कंफिजन होता था ज्यस्ट्र थे की टाइम पे फाइल करने के टाइम पे जो मुझे 3.1.द में इंफॉर्मेशन देनी है जो मुझे 3.1.D में इंफॉर्मेशन देनी है, वहाँ पे इनवर्सप्राइ लिएबल तू रिवर्चार्च, वहाँ पे मैं क्या नॉर्मल यह दिलते थे, इम्पोर्ट की बात करते थे, और यह जी टी और एडवोकेट की बात करते थे, कन्फूजन था कि इम्पोर्ट देना या नहीं देना कई लोग गलती से भर देते थे, जिसके कान क्या होँआ, डबल टेक्स चला जाता था, अब यहाँ पे इसमें पूरा-पूरा क्लियर कर दिया, अगेन पीछे जा रहा हूं मैं, यहाँ पे जो 3B में आउटवर्ड में मां चुका हूँ, मैं उसके उपर टेक्स एड़ टाइम आफ क्लियरस अलएडी कस्टम जूटी के साथ पे कर चुका हूँ, तो मुझे यहाँ पे 3B में भी नहीं करना था और इस टेबल 3 में भी नहीं करना, बट वूस टेक्स का मैं ITC तो लूँगा, आंसर वूड बी यहाँ किसी क्लेम करेंगे, कहां क्लेम करूंगा, इसने पॉइंट नमबर 7 में एक अलग आपको टेबल दे दी, एक अलग आपके लिए कॉलम बना दिया, Sir, Import of the Goods और Import of the Goods from SCZ, मतलब वो पहला वाला पार्ट हो गया, जो आप Out of India से माल पर्चेस करते हैं, SCZ से माल पर्चेस करते तो 8, अगेन यह auto populated table 3J or table 3K, किसका ANX1, अभी देखो ANX1 की जितनी जितनी auto populated detail हम पढ़ रहे हैं, वो सारी की सारी आपको ANX1 में दिखाई देगी, जब हम RET1 कंप्रेट कर लेंगे, तो ANX1 आपके लिए बहुत सिम्पल हो जाए अब यह बात करा, ISD Credit की, Net of the ISD Credit Note, ISD Credit का मत Input Service Distributor, आपको मालूम होगा, वो head office और branch वाला concept, अगर कोई common credit है, तो head office अपनी branches को transfer कर सकता है, उसके बाद में क्या हुआ, एक वो rule 39 है, वो क्या बोलता, अगर आपने excess credit transfer कर दिया, तो you need to reverse that ITC, you need to reverse that credit, उसके लिए मैं credit note issue करूँगा, यहाँ पे ISD का जो credit है, और net of credit debit note है, उसको मैं adjust करके यहाँ पे, उसके ITC लूँगा, यहाँ पे उसकी ITC लूँगा, अगेन, manual नहीं है sir, यह वाला figure auto-populated है, तो एक बात तो मुझे समझ में आ गई, RET1 is 90% auto-populated, तो main काम कहाँ पे है, sir, ANX1 और ANX2 पे main काम है, क्योंकि बागी तो information यहाँ पे automatically आईगी, by the supplier, net of ineligible credit or approved adjustment in ITC due to the receipt of the credit note and all other adjustment and reclaim, मतलब क्या हुआ, कोई ITC थी, उसको reverse कर दिया, रिक्लेम करना है, वो यहाँ पे डालूंगा, यहाँ पे एक बात और फोकस किया रहा है, बार बार कि अगर कोई credit आपके auto-populate नहीं हो रही तो आपको रही तो आपको रही तो आपको र ठीक है रहा, बट आप उस ITC को रिटेन नहीं कर सकते, देर वोड बे सर्टेन पीरिट, देर वोड बे सर्टेन चेंजेज कि बाई कब तक रिवर्स करना पड़ेगा, तो दो महीना है मेरे हिसाब से कि दो महीने तक वो अपलोड कर देता, तो ठीक है, प्रोविशन क्रेडि नहीं होता है, मेरे ANX2 में और आट अपलोड नहीं होता है, तो वो क्रेडिट मुझे रिवर्स करना पड़ेगी, कहां पर रिवर्स करूँगा, सर यहां पर पाइप नमबर 10 में, तो यहां पर मैं ने ग्रॉस ITC की बात कर लिए, अब मैं ITC की रिवर्सल की बात करूँगा करे अभी ITC मैं ने ले लिया यहां पर इतने इतने कॉलम में अब मैं ITC के रिवर्सल की बात करूंगा यहां पर आपको पांच के पांच कॉलम दिखाई दे रहे हैं अभी अगर 3B कोई मुझे बताएगा 3B में कितने कॉलम है कोई मुझे बताएगा कि 3B में रिवर्सल के कितने कॉलम है इसी रिवर्स अच्छे जी एस्ट यारवन में का इसी नहीं जाता ना तो सिरफ और सिरफ 3B अभी एज अफ नौ 3B में कितने कॉलम है रिवर्सल के करेंगे तो मंत की बात करेंगे क्वार्टरली के केस में एक क्वार्टर रखा और मंतली के केस में दो महीना रखा जो अभी नौर्मल रिटन की बात करो तो वह मंतली है उसके लिए दो मीने का टाइम रखा है और अगर सप्लायर ऐसा जिसने क्वार्टर लिए उसके लिए एक क्वार्टर तक आप प्रोविजनल क्रेडित लिए सकते बिल्कुल सही जवाब किसर दो कॉलम है वहाँ पे जिस्ट्र क्रीवी में पहला है एस पर रूल 4243 और दूसरा अधर रिवर्सल अधर रिवर्सल में सारे हम डालते थे वह वह 39 का था 37 का था 37 मतलब विदिन 180 दिस आपने पेमिंट नहीं किया इसे बहुत सारे कोई गलती ह प्रिवेस एंगर बट रिजेक्टे इन अकरेंट एक्सपिरेश पहला आपने क्रेडिट यह अभी आपने आपने रिजेक्टर लिया सप्लाई नॉट एलिजिबल फोर ग्रेडिट इंक्लूदिं आयस्टी एक्रेडिट मतलब चा आउट अट अट क्रेडिट अविलेबल इ अट इसके नॉट एक्रेडिट इन रिजेक्ट विच दाप्रोविजिबल ग्रेडिट अट इस अप्लोड इंग अपलोड इप्लोड इप लिए उसके बाद में बाकि सारी जू रूल थे ना रूल 37 वन 80 डेज में अगर सप्लाय को पैमेंट नहीं किया तो रिवर्स करना प अगर आपने excess credit transfer कर दी अपनी branches को तो rule 39 गोलता है excess को आपको reverse करना पड़ेगा 42 आप सभी को मालूम है कि सर मेरी outward supply taxable भी है और outward supply exempt भी है या मेर बिजनस और non-business दोनों purpose के लिए यूज करता हूं तो section 17 क्या बूलता है कि सर आपको proportionate ITC reverse करनी पड़ेगी reverse करने का formula का पे टू पार में जाया हूं तो बहुज करना अ अ अ दर रिवर्सल न्कार पर दोर दो आपको निच्वेगी करने लाख को नेकान पकॉजिशन संसा टूल्म में गया अगर अभे बीज़ के लिएग वाले पार्टाव में टे ता अगर रिवर्सल अ रिदित तो मैं आपको लास्ट में यह सब्टोटल हो जाएगी और नेट 4C क्या जाएगा ITC अवेलेबल नेट आफ रिपर सब यहां पर कुछ है ओप्शन ITC डिकले डिरिंग अब मैं 4D की बात कर रहा हूं ITC डिरिंग डिरिंग अफस्ट तू मन्थ अव्ड़ अव्ड़ क्वार्टर अगर आपने अउप्ट किया तो 4D अप्लिकेबल होगा सर आपना क्वार्टरली रिटर्न के केस में भी जो GSTR 2 है ITC आप मन्थली बेसिस पर लॉकिंग सिस्टम अवेलेबल है आपको मालूम होगा कि सर एक लॉक वाला सिस्टम भी अवेलेबल है कि मतलब क्या है आपना रेगुलर बेसिस पर इनवोईश ड़ाते हो मैं मानता हूं मैं सप्लेर हूं और आप कस्टमर है आप रेचिपेंट है मेरी कोई भी फ्रेक्वेंसी होचा है मंतलियो चो काटरली मैं इनवोईश अपलोड कर सकता हूं अपने रेटी वन पे जैसे ही मैंने अपलोड किया यह आपको रियल टाइम बेसिस पर आपको दिखाता रहेगा र अपने क्या इनवोईश तो में उस ट्रांजेक्शन को लॉग कर दिया लॉग मतलब आपने उसको सटा रहेगा अब मैं उसमें फर्दरएडइटिंग निए कर सकता मतलब आप डिटन एक्श्विल भाडिक को राटर में करो अ करो अने के बाद करो या मैं रिटन करता होने क यह बात मेरी समझ पार ह्या हालांकि यह बहुत क्रार मेंन्क्राइब है अभी मैं सिरफ PDF के बेस्ट पर इसकेशशन कर रहा हूँ अब भी मैं सिरफ format के बेस पर डिसकेशन कर रहा हूं या जो मैं डिसकेशन कर रहा हूं उसका बेस क्या है certain instruction given by the department अब जैसे ही live आएगा जैसे इसका prototype आएगा तो थोड़ी और clarity मिले कि हम वापस पर दर डिसकेशन करेंगे पर जितना अभी information है उतना हम आज डिसकेशन कर लेते हैं आरेटी वन के रिकार्ड में उसके बाद में क्या होगा पहले मेने और दूसरे मेने में जो भी आपने लॉग किया आपका quarterly option है एक्षोल आइटी से आप कब लोगे ती मिना खतम होने के बाद में तो पस्टू मंग में जो लॉग किया वह आप दी में दिखा दीजिए नेट आइटी सी अवेलेबल है उसमें आप अगेन बाइफर के बाइफर के कर दीजिए कितना capital goods के रिगार्ड में है और कितना इन्पूर्ट एक्स क्रेडिट सर्विस के रिकार्ड में तो अगर आपका ये मंतली बेसिस पे या क्वाटरली बेसिस पे बाइफर केशन होता गया तो क्या होगा सरा आपको वहां पे दिक्कत ने आएगी जिए स्ट आइन के टाइम पे amount of the TDS and TCS credit received in the electronic cash ledger amount will be credited in the electronic cash ledger based on the return filed by the TDS deductor TDS deductor आपको मालूम होगा GSTR 7 file करता है और जो TCS collector होता है और fast reply करेंगे TDS क्या rate पे deduct होता है TCS क्या rate पे collect होता है साथ में TCS का भी लिखना TCS कितना percentage है आपको साथ TCS कितना percentage है तो तो मतलब क्या हो वाग दियुस्ट फर्सेंट होग टीच्स वयन परसेंट टीच्स कोई दिड़क करता है तीच्स कॉणरम छेलेक्ट कर था तेच्स कॉणरमेट करेकगा खुड़ा फटाफट तो जितना उन्होंने डिड़क्त किया वो भी आपे टेबल फाइस में और पॉपले टोगा इंटरस्ट और लेट फिस अभी एम करतें इंटर्स ओले फिस इंटर्स अभी आपरट व्यूत दॉट ओलेट इंट्रुडिय। तो अभी आपास शेफ लेटीश तो चैल्कुलेट ओलेटी बट इंटर्स आप नहीं हो रहा था। सब इंटर्स भी सिस्टम काल्कुलेट करेगा क्योंकि मैं आपे इंवोइस वाइस इंपरमेशन दे रहा हूँ ANX 1-Min इंटर्स्ट अनकाउंट तर रिवर्सल अफ ITC अब ITC अब आप मैंवली डिवर्स कर लेओ तो तो बी काल्कुलेटेड वाइड़ एक्स्पेर इंटर्स्ट अनकाउंटक अव्ड लेड़ डिवर्स्ट आप्टें को कि ष्थ नॉर्मल कुशना चाहता है ho आज आप 1718 झाना फाइल कर रहे हो आज आप 17-18 का JSTR 9 फाइल कर रहे हो अब मालूम चला जिस SAC की ऑडिट कर रहे हो जिस SAC का JSTR 9 फाइल कर रहे हो जिस क्लाइन का फाइल कर रहे हो उसने 9-4 जो रिवर्स चार्ट की लिएबिलिटी थी वो पे नी की पहला कोश्चन तो ये किलियर है आप उसे टेक्स पे कराओगे और साथ में उसकी आप ITC लोगे मुझे पहले इस पोश्चन का अंसर दो ITC लेने के लिए आज आप पे कराओगे तो आज आप ITC लोगे या वो ITC उसकी लैप्स हो जाएगी काइंडली कनफर्म ये प्रॉब्लम सभी GSTR 9 की जो भी आप क्लोज करें सब में ये प्रॉब्लम आएगी अभी तक पांच रिप्लाई आई है पांच मैं सभी पार्टेसिपेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि सर आई टी सी मिलेगी या नहीं मिलेगी मैं रिवर्चार्ट की बात कर रहा हूं घ्यान रखना मैं और किसी की बात नहीं कर रहा हूं दो व्यू आ रहे हैं मिलेगी और दो एक व्यू आ रहे हैं लैप्स हो जाएगी कहीं पर यह 31 मार्च की डेट आ रही है फर्स्ति पॉइंड तूभि रिमेंबर जो थाई लिमिट यह से टाइम लिमिट थाएग वाला सिक्सिंक पह चाहला वाले रिवर्चार्ट कर रहे हो ना यह सकते हों classic अभी लेकिच्टे हो टेपार्में इभी कन रब्यें किया कि तीं जुलाइग परिंगा थाएगा रिप पर चार्ज, नॉर्मल आइटिसी की बात नहीं कर रहा हूं, गुजराथ हाई को अगर मैं सेट असाइड रहता हूं, तो नॉर्मली 31 मार्च 2019 की जो डूरेट थी, वही मेरी लास्क डेट थी, गुजराथ हाई कोट के बाद में थोड़ा सा कांटर अर्गुमेंट अराईज हुआ, अगर मैं गुजराथ के बाहर हूं तो मैं उसका बेनिफिट भी नहीं ले सकता गुजराथ थी, जब तो मुझे मालम नहीं तिन जुलाई का अप देख लेना सब्सक्राइग आपको अपको मिल जाएगा मैं इस क्लास के बाद में आप इस विद इंट्रस्ट आंसर बीएस आज जो आप GSTR 9 फिल करोगे 1718 का यह किलरीटी पंडिंग है यह किलरीटी पंडिंग है इस विद आप डिए जाप आप से मिलेगा नहीं एक इस टीलरीटी आचुकिया बट यह डाउट अभी विए उस ट्रांजेक्शन को में 1718 में डिपोर्ट वाया 19 20 में रिपोर्ट करोगा देर इस वुपर्ट प्रोसेस मेरे साफ सब्सेव जाएगा विद इंट्रस्ट इस टेक्स पे होगा 1718 में रिपोर्ट होगा उसकी ITC 19 20 माप क्लेम कर सकते हो हालांकि इस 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 आर्गूमेंट है तो यह मैंने अपना प्रोसेस आपके साथ शेख किया है बट ITC के रिगार्डवा नाव दिर इस नो अंबीविविटी कन्फर्म वाइद एपार्टमेंट की विकास रिवर्स चार्ज की जो ITC की एंटाइटलमेंट होती है वो तभी होती है जब आप पे करते हो जब तक आप पे नी करोगे ना अब तक तो एंटाइटलमेंट यह यह नहीं होता अरीजिविटीारस नहीं होती है आप यह इंगे यह पर आते है अधर इंटर्स लाइटी तो बीकल्प्रेटिव बाइट एक्स पर और को इंटर्स पीलाइबलीत की ए तू बिस्पेसिफियाइग अप बता दो और आप इसको क्ल्क्लेट कर दो और यहां पर दालको आप टेक्स का फमेट आपको करना है टेक्सिंगे क मिड हमें ज्लेट इसे हें प्टो दाइसि को अभी मेटे इंठी अचे अच्छ, को cup फर्ध रोल ओर चंजन वह होते अब यह नया पॉइंट है यह पहले ना थो क्रीबी में था ना वन में था ना वन में था यह क्या अगर अगर अजुद शाप में लेना चाहते हैं तो यह आप आरिटी वन के टाइम ही आपको अप्लाइ कर सकते हो आपको डिफेरेंटर रफD 0 1 फाइल करने की ज़रूरत नही पड़ेगी यह सिस्टम एक्ट में लिखा वा था फॉर सर्टेन केटेग्री जो यॉइन वोल्डर के गर आप लेंग्विज लेकोगी यॉइन वोल्डर में जाओगे ना तो उन्हें यह का गया कि जब आप रेटन फाइल का वहीं पर रिफंड क्लेम कर लोगे बट कैसे कोई मेकनिजम नहीं तो उन्होंने और रेट जीर वन एड किया अब यह मेकनिजम आड़ी वन में आ चुकी है तो मेरे को लगता है उसकेस में अब आपको अगर एल्लेक्रोनीक कैस लिजर से रिफंड लेना है इलेक्रोनीक टैश लिजर में आपका एक्स्स बैलेंस है उसका अगर आप रिफंड लेना चाहते हो आपको सिर्फ टेबल एट फिल करने है दिर इस नो रिक्वार्मेंट तो फाइव और डिवा कुछ एक पॉइंट की बात कर लेते हैं हम दोग वन बाइवन कुछ paling कि भगके पर आपके भी कुछिछ नो बात कर दिर एक मॴज़ झांवरी तनूर है यंड कर दो तो ओो डिड़ खायर नो चिधा से वामेट हो पुछिख ढ़ी hell